नमस्कार मैं होनुष का बिहारी नियूज में आपका स्वागत है आज के इस वीडियो में हम आपको बिहार के एक ऐसे नेता के बारे में बताने वाले हैं जिनके निधन की असली तारिक पर आज भी विवाद कायम है भारत के प्रथन दलित उप्रधार मंत्री स्वतंतरता सेनानी और कॉंग्डिस पार्टी के दिगज नेता रहे बाबु जगजीवन राम का बिहार ही नहीं देश की राजनीती में एतिहासिक स्थान है उनके नाम 50 सालों तक सांसद रहने का वर्ल्ड रिकॉर्ड है साल 1936 से 1986 तक वह सांसद बने रहे और कई मंत्राले की जिम्मेदारी उन्हें दी गई थी अपने पूरे कारकाल में वे गरीबों और वन्चीतों के हक हकोग के लिए लड़ते रहे उन्होंने इस दुनिया को साल 1986 की जुलाई महीने में ही अलविदा का दिया था मगर रोचकतत है यह है कि उनकी मौत की सही तारीक पर आज भी रहसे बना हुआ है यह रहसे अब भी अनसुलजा है और काफी विवादास्पत भी है बाबु जगजीवन राम के निधन के उपर आखिर क्या विवाद है जो तीन दशकों के बाद भी अब भी बना हुआ है उसे बताने से पहले हम जगजीवन राम के जीवन की बारे में आपको बताने बाले है बिहार के लाज जगजीवन राम पाच अपरेल 1908 को भोजपूर के चंदवा गाउं के एक दलित परिवार में जन्म लिये थे उनके जन्म से ही लोग उन्हें प्यार से बाबु जी बुलाते थे पढ़ाई के लिए जगजीवन राम कोलकाता गए जहां से साल 1931 में उन्होंने इस नातक की पढ़ाई पूरी की थी कोलकाता में ही उन्होंने सुबाश्यंद्र बोज से मुलकात की थी साल 1934 में जब पूरा बिहार भुकंप की तबाही से पीरित था तब बाबु जी ने बिहार की मदद वर राहतकारी के लिए अपने कदम बढ़ाई थे और तभी उनकी मुलकात महात्मा गांधी से हुई जिसके बाद उनके नित्रेतों में भारतिय स्वतंद्रता आंदोलन में अभूतपुर भुमी का उन्होंने निभाई इसे दोरान उनकी राजनेति कौशल और दूर दर्शिता का पता चला था हलांकी वह 1936 में ही बिहार विधान परिशत के सदा से बन गये थे और उसके अगले साल वह बिहार विधान सभा के लिए चुन भी लिए गये थे आजाने के बाद नहरू मंत्री मंदल में जगजीवन राम को अनुसोचित जातियों के अकेले नेता की रूप में शामिल गया और उन्हें श्रम मंत्राले का जिम्मा सौपा गया यही से बाद जगजीवन राम का केंदरे मंत्री की रूप में सफ़र शुरू हुआ वह 30 सालों तक देश के केंदरे मंत्री रहे पहले नहरू की मंदल में फिर इंदरा गांधे की कारकाल में और अंत में जनता सरकार में उप्रधान मंत्री की रूप में केंदर सरकार में अपने लंबे करियर की दोरान उन्होंने श्रम, क्रिशी, संचार, रेलवे और रक्षा जैसे अनेक चुनोती पुर्ण मंतरालेों का जिम्मा संभाला उन्हें गरीवों का मसीहा इसलिए कहा जाता है क्योंकि कई महत्पुन्स श्रम संसोधन उन्होंने अपनी कारिकाल में किया था बाबु जग जीवन राम के जीवन की या संक्षित जानकारी के बाद अब हम आपको बताते हैं कि आखिर क्यों उनकी मौत की तारिकों पर आज भी विवाद कायम है हर साल उनकी पुलिति थी 6 जुलाई को मनाए जाती है मगर दुनिया को अलविदा कहने के बाद भी उनकी मौत की तारिक का रहस्य साफ नहीं है कहा जाता है कि बाबु जगजीवन राम का निधन 4 जुलाई को ही हो गया था उनकी मौत की खबर को 4 जुलाई को ही औल इंडिया रेडियो ने प्रसारित कर दिया था इधर 4 जुलाई को ही ततकालीन प्रधानमंतरी राजीव गांधी एक बड़ी मीटिंग के लिए मौरिशस जाने वाले थी जैसे ही खबर मिली कि जगजीवन बाबु की मौत हो गई है वेकार से दिल्ली के राम महनोहर लोहिया अस्पताल पहुचे जहां बाबु का इलाज हो रहा था वहाँ पहुचते ही अपनी गारी से राजीव गांधी उतरे भी नहीं थे कि उनकी सुरक्षा इ उनके निधन की खबर सुना दी थी इसके बाद ही नियूज एजेंसियों ने अपनी गलती सुधारते हुए सही सूचना दी कि जगजीवन राम गंभी रूप से बीमार है और उनकी निधन की खबर गलत थी लेकिन आखिर इतनी बड़ी सूचना कैसे बीना जाचे चला दी इस पर विवाद बना रहा इस मामले में काफी विवाद हुआ कि राजिव गांधी अपनी मौरिशस यात्रा को रोकना नहीं चाहते थे जिस कारण उनके मौत की तारीक को दो दिन बाद 6 जुलाई का बताय गया जगजीवन राम की पोती और कई नेता ने ये आरूप लगा कि बाबु जी की मौत 4 जुलाई को ही हो गई थी इसी वज़ा से राजिव गांधी जल्दीबाजी में उन्हें देखने एरपोर्ट से लोटे थे लेकिन हम सब ने बाबु जी के शरीर का दरसन 6 जुलाई को किया तब उनके चेहरे पर वैसी सुजन थी जो मौत के काफी घं को चिपाया गया था तो यह थी बाबु जीवन राग की मौत से जुरी विवादास्पत कहानी जो अब तक साफ नहीं है हलांके इस हाई प्रोफाइल मामने के बाद सरकार ने नियम बना दिया कि किसी वीवी आईपी के निधन की सूशना करी जाज के बाद ही चलाई आज के इस वीडियो में इतना ही तब तक के लिए मुझे दीजे इजाजत नमस्कार